दोस्तों, अगर आपने अब तक अपने PAN card को आधार कार्ड से लिंक नहीं किया है तो आज आखिरी दिन है और ऐसे में अगर आज भी आप अपने PAN card को आधार कार्ड से लिंक नहीं करते हैं तो आपको एक हज़ार रुपये तक की Penalty लग सकती है। और साथ ही साथ कल से आप जो है स्टॉक मार्केट में अगर निवेश करते हैं तो ना ही कोई शेयर खरीद पाइएगा और ना ही कोई शेयर बेच पाइएगा। तो इसलिए अगर आपने अभी तक अपने PAN card को आधार से लिंक नहीं किया है तो जितना जल्दी हो सके आप जो है लिंक कर लीजिए। लिंक करने की प्रोसेस काफ़ी सिंपल है, आप दो मिनट में लिंक कर सकते हो। कैसे लिंक कर सकते हैं चलिए आपको बताते हैं।
तो दोस्तों सब।
सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर Official website पर आ जाइएगा और आधार कार्ड को लिंक करने के लिए PAN card से सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि आपका PAN card लिंक्ड है या फिर नहीं। तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर स्टेटस चेक पे क्लिक करना है और उसके बाद इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपना पैन नंबर और आधार नंबर डाल देना है यहाँ पर और उसके बाद जो है आपको चेक करना है स्टेटस की लिंक है कि नहीं। अगर लिंक है तो कोई बात नहीं है और अगर लिंक नहीं है तो फिर आपको बैक आ जाना है और लिंक आधार पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर बैक हो जाते हैं। हालांकि मेरा आधार लिंक्ड है लेकिन मैं दूसरा आधार लिंक करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर लिंक आधार पे आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे फिर आपके सामने एक नया पेज आएगी जहाँ पर सबसे ऊपर में आपको पैन नंबर डालना है, फिर आधार नंबर डालना है, फिर पैन में जो नाम होगा या फिर आधार में वो आपको डाल देना है, कोई मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर कोई सा भी दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपका आधार से लिंक्ड हो, कोई भी मोबाइल नंबर दे दीजिएगा। और उसके बाद इसके टीएनसी को एक्सेप्ट करके आप जो है सबसे नीचे में यहाँ पर टैप करेंगे, यानी कि आपको लिंक आधार पे क्लिक करना है सारी डिटेल्स डालने के बाद। और जैसे ही आप लिंक आधार पे क्लिक करोगे, आपने जो नंबर यहाँ पर अभी दिया है उस नंबर पर आपको एक ओटीपी मिलेगी, उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है, फिर वैलिडेट पे क्लिक करना है और वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद ही आप जो है सक्सेसफुली अप्लाई कर पाओगे। और उसके बाद जो है ना यहाँ पर UIDAI के पास ये जानकारी भेज देगा कि आप जो है इसे मैच करिए और इसको वैलिडेट करिए। फिर आपको 24 घंटे के अंदर ही या फिर अभी कुछ देर में ही आपको आपका जो आधार है वो लिंक हो जाएगा PAN card से। आप स्टेटस चेक कर सकते हो और स्टेटस कैसे चेक करना है ये तो मैंने पहले ही आपको बता दिया है शुरू में ही इस वीडियो के, तो एक बार फिर से रिवाइज करके इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। तो ये थे आप अपने PAN card को कैसे आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं इसकी जानकारी। उम्मीद है कि आपने ये वीडियो ज़रूर देखा होगा और आपको ज़रूर हेल्प मिली होगी। आपने अपने आधार कार्ड और PAN card को लिंक किया या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे, या फिर आपने पहले से ही किया हुआ था और अगर लिंक किया है तो स्टेटस क्या शो हो रही है ये भी बताएंगे कमेंट सेक्शन में। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में। दीजिए इजाज़त, thank you.